हेलो साथियों, कैसे हैं आप? स्वागत है एक बार फिर से आपका। SSC mts एक छोटा सा एग्ज़ाम, बड़ा क्यूट सा एग्ज़ाम होता है, जिसका जो एग्ज़ाम है आज से लगभग 40 दिन बाद आपका एग्ज़ाम होगा, लगभग 35 डेज 40 डेज के आसपास। तो अभी से अगर हम देखें तो हमारे पास अगर एक महीने का टाइम हो, एग्जैक्ट टाइम मतलब 30 दिन अगर आपके पास हो, तो 30 दिन में आप कैसे तैयारी करोगे, आपकी क्या स्ट्रेटेजीज रहनी चाहिए, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना चाहिए, किस तरह से आपको प्रैक्टिस पे ध्यान देना चाहिए। जैसे कि जब कम टाइम होता है तो हम क्या करते हैं, सेक्शनल प्रैक्टिस करते हैं, जो सामने आ जाता है वो पढ़ लेते हैं, या डिसिप्लिन नहीं बना पाते, टाइम टेबल नहीं बना पाते, कन्फ्यूजन बढ़ जाती है। जैसे जैसे टाइम कम रहेगा आपकी कन्फ्यूजन्स बढ़ती जाएंगी। तो उस सिचुएशन में आप क्या करें, कैसे अपने सारे के सारे सब्जेक्ट्स को टैकल करें इन लास्ट के तीस दिनों में, चलिए जानते हैं। तो सबसे पहली बात, आपको सतर्क रहना पड़ेगा उन लोगों से जो SSC, CGL या CHSL, CPO वगैरह की तैयारी करते हैं, क्योंकि वे लोग भी आपके साथ एग्जाम देने जाएंगे। तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा पावरफुल बन के जाना पड़ेगा। जो लोग टेंथ पास या ट्वेल्थ पास हैं, जो एक आध साल से बच्चे तैयारी कर रहे हैं, उनसे थोड़ा सा आपका कंपटीशन होने वाला है। अगर आप इस तरह से मेहनत करते हैं, तैयारी करते हैं, तो आपका सिलेक्शन पक्का हो सकता है। उसके फ़ायदे हैं, मैं बता दूं कि ऐसा क्यों मैंने बोला है कि आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। उसके दो रीज़न है। पहला कि एमटीएस जैसा एग्जाम है, छोटा सा एग्जाम है, टेंथ और ट्वेल्थ पास फॉर्म भर सकते हैं, जो आपने भर दिया होगा, और पेपर बहुत नॉर्मल लेवल का आता है, इजी से मॉडरेट मान लो, वरना इजी ही मान के चलो, इजी से मॉडरेट मान के चलो। बस कुछ क्वेश्चंस इंग्लिश के ऊट पटांग वो पूछ लेता है, उसके लिए मैं आपको तैयार कर ही देता हूँ, ठीक है। डेली प्रैक्टिस सेशन आपका फ्री में चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं कि भाई exam date आप लोगों को मिल गई है, तीस सितंबर से आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे और चौदह नवंबर तक आपके एग्जाम्स चलेंगे, ठीक है। अभी से देखोगे तो तीस दिन के आसपास आपका टाइम है। अब इसका थोड़ा सा मैं पैटर्न बता देता हूं आपका, कैसे कैसे पेपर होगा, कितना टाइम मिलेगा, कैसे आप मैनेज करोगे, कैसे तैयारी करोगे, किस सब्जेक्ट को कितना टाइम दोगे, मैं सारा बता दूंगा, ठीक है। सबसे पहली बात, जैसे ही आप एग्जाम देने जाओगे तो एक ही दिन, सेम डे, आपके एक ही पेपर के अंदर दो पेपर होंगे। मतलब एक बार घुसोगे, एक ही बार निकलोगे, लेकिन उसी बीच आपके दो बार पेपर होंगे। वहीं बैठे बैठे, डेस्क पे बैठे बैठे दो सेक्शन में पेपर होगा। आपको वहां पे गैप नहीं मिलेगा कि आओ जाओ चाय पानी समोसे खा के बाद में फिर से आना, नहीं, एक ही बार पेपर होगा, उसी में दो सेक्शन होंगे। पहला सेक्शन होगा जिसमें आपका मैथ्स और रीजनिंग, इसका अलग टाइम दिया जाएगा। जब ये ओवर हो जाएगा उसके बाद थोड़े से गैप के बाद तुरंत की तुरंत आपका दूसरा सेक्शन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, उठने नहीं दिया जाएगा आपको वहां से। तो पहले सेक्शन में आपसे मैथ्स और रीजनिंग दो सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, बीस बीस क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा। टोटल एक सब्जेक्ट के साठ नंबर बन जाएंगे, एक सौ बीस नंबर आपके टोटल बन गए पहले पेपर में, पहला सेक्शन, ठीक है। लेकिन याद रखना इसके लिए जो टाइम मिलेगा आपको एक घंटे से भी कम का टाइम, यानी कि पैंतालीस मिनट का टाइम मिलेगा, सफिशिएंट है। चालीस क्वेश्चन पैंतालीस मिनट काफी है, कोई दिक्कत नहीं है।
और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। उसका रीजन क्या है कि ये पेपर आपका क्वालिफाइंग है, इसीलिए मैथ्स के टीचर एमटीएस के एग्जाम को क्रिटिसाइज करते हैं। लेकिन असल में बात यह है कि जो बच्चे अच्छी तैयारी करना चाहते हैं सीजीएल वगैरह की, वो फाइनेंशियली जब तक थोड़े से प्रॉब्लम में होते हैं तो उनको एमटीएस की नौकरी ले लेनी चाहिए, बहुत अच्छी नौकरी होती है, ठीक है। हाँ, सैलरी ठीक ठाक मिल जाती है, जिसके जरिए आप बड़े एग्जाम की तैयारी आराम से कर सकते हैं, फाइनेंशियली फ्री हो जाते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो गरीब होते हैं, उनके पास पैसा कम होता है। फिर आपका दूसरा पेपर होगा, जो दूसरा पेपर होता है, दूसरा सेक्शन, ये आपका डिसाइड करेगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं। मेरिट इसी वाले सेक्शन से लगेगी। तो जो दूसरा सेक्शन होता है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसमें जीके जीएस पूछी जाएगी और इंग्लिश। इसमें पांच पांच क्वेश्चन बढ़ा दिए, यानी कि अगर SSC की तैयारी कर रहे हो बिना इंग्लिश के आपका कोई भी पेपर नहीं निकलेगा। हालांकि किसी भी सब्जेक्ट के बिना नहीं निकलता, लेकिन इंग्लिश का सबसे अच्छा वेटेज रहता है हर एक एग्जाम में, आप कोई सा भी एग्जाम देख लो, ठीक है। तो यहाँ पे 25 क्वेश्चन इंग्लिश के मिलेंगे, 25 क्वेश्चन आपके जीके जीएस के मिलेंगे, पिछहत्तर पिछहत्तर मार्क्स की इंग्लिश, यानी कि डेढ़ सौ नंबर की, सॉरी डेढ़ सौ नंबर का पूरा पेपर होगा आपका, और डेढ़ सौ में से आपकी मेरिट लगेगी, जो मेरिट आपकी लगेगी डेढ़ सौ में से लगेगी, और इसी के आधार पे आपका सिलेक्शन प्रोसीड होगा आगे, ठीक है। और इसमें भी आपको टाइमिंग उतनी ही मिलेगी। सोचने वाली ये एक तरीके से एक ही पेपर में उन्होंने प्री प्लस मेंस बना दिया है, ठीक है। पहला क्वालिफाई करो, फिर मेंस में बैठ जाओ भैया, इसमें पांच मिनट दस क्वेश्चन बढ़ा दिए, टाइम उतना ही रखा। नेगेटिव मार्किंग वन बाई थ्री की, जैसे जैसे उन्होंने पेपर आपका बनाया, क्वेश्चन एक क्वेश्चन के तीन नंबर दिए, नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। कट ऑफ आपकी डेढ़ सौ मार्क्स में से लगेगी। ये तो रहा आपका पैटर्न कि आपको पेपर कैसे देना है। अब बात कर लेते हैं कि सर मेरे चारों सब्जेक्ट हैं, मुझे चारों सब्जेक्ट को कैसे कैसे टाइम देना चाहिए जिससे मैं तीस दिन में अच्छे से रिवीजन और प्रैक्टिस करके जा सकूं और डेढ़ सौ में से मेरिट मेरी अच्छी खासी लग सके। तो भाई आपको कम से कम आपको टारगेट करना है 120 क्वेश्चन, मतलब 120 मार्क्स आपको टारगेट करना है मिनिमम। मैं तो कहूँगा इससे ज़्यादा ही जाएगी, ठीक है, ज़्यादा तो नहीं जाएगी, बट हमें 120 और 130 का टारगेट करना चाहिए, तब जाके आपके लगभग 100, 110, 120 तक पहुंच पाओगे, 110 तक पहुंच पाओगे, ठीक है। तो मैथ्स में तैयारी कैसे करते हैं? देखो मैथ्स और रीजनिंग क्वालिफाइंग है, तो अगर आप इनको भर भर के टाइम दे रहे हो तो व्यर्थ में आपके सारे के सारे एफर्ट्स चले जाएंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जैसे मैथ्स है, अब मैथ्स आप पूरा तो पढ़ नहीं सकते तीस दिन में, आप क्या करोगे, दो तीन काम ऐसे हैं जिनको आप फ्री माइंड कर सकते हैं मैथ्स और रीजनिंग के साथ। वो क्या है, पहला मॉक टेस्ट, रीजनिंग में भी सेम मॉक टेस्ट, ये तो कंटिन्यू करने हैं। एक दिन में एक फुल मॉक और एक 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 सेक्शनल मॉक, चारों सब्जेक्ट का, ये काम तो आपको करने करने हैं। डेली का जो टाइमिंग मैं आपको बता दूं, कम से कम 10 से 12 घंटे आपको डेली पढ़ना है, 10 से 12 घंटे आपको कम से कम पढ़ना है, क्योंकि एग्जाम टाइम कम है भाई, तभी आप सारा का सारा पार्ट कवर कर पाओगे। सेक्शनल मॉक हो गया मैथ्स और रीजनिंग का दोनों का। इसके साथ साथ आप क्या करोगे, जो सबसे बढ़िया बात यहां पे लिखी है वो है वेटेज वाइज, यानी कि आप ये देखो कि मैथ्स में पिछले एग्जामिनेशंस में 4 से 5 साल के एग्जामिनेशंस में सबसे ज्यादा वेटेज किस टॉपिक का है।
जैसे अगर इंग्लिश की बात करोगे तो इंग्लिश में सबसे ज्यादा वेटेज आपका आर्टिकल, प्रेपोजिशन, नॉन फाइनाइट, इस तरह, और वोकैबुलरी का इस तरह का रहता है। तो हम सबसे ज्यादा किन टॉपिक्स पे फोकस करेंगे, जिनका वेटेज ज्यादा है। तो वेटेज चेक करो, मॉक टेस्ट डेली लगाओगे आपको आइडिया रहेगा कि भैया किस टॉपिक से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। उसी हिसाब से अगर आपको अलग से सेक्शनल चैप्टर वाइज प्रैक्टिस करनी है तो आप क्या करोगे, वेटेज वाइज प्रैक्टिस करोगे और उसी चीज को आप क्या करोगे, उसी को सबसे ज्यादा टारगेट करोगे। इसके अलावा जो क्वेश्चंस अगर आपको प्रैक्टिस करने हैं फालतू के, देखो सबसे ज्यादा टेंशन हमें आती है जब हम फालतू के मॉक टेस्ट लगाते हैं। एक्स वाई जेड कोई कंपनी है, उसके आपने मॉक टेस्ट लगा दिए, फालतू उन्होंने खुद के क्वेश्चंस बना रखे हैं, उनसे आपका स्ट्रेस बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वो काम नहीं करना है, सिर्फ प्रीवियस ईयर लगा के चले जाओ, आपका सिलेक्शन हो जाएगा, गारंटी मेरी है, जाओ, ठीक है। इसके अलावा देखो आप कभी भी किसी भी सब्जेक्ट के जब एग्जाम टाइम आता है तो आप डिटेल में नोट्स नहीं बनाते और ना बनाने चाहिए, आपको कुछ नहीं करना। की पॉइंट्स जो आपको एग्जाम टाइम पे रिवाइज करने हैं बस उसी तरह के नोट्स बनाने हैं। जैसे कि आप फॉर्मूलाज याद कर रहे हो, मैथ्स में कोई ट्रिक याद कर ली, मैथ्स में कोई ऐसी चीज़ है जो याद करने लायक है उसको आपने लिख लिया, एक छोटी सी नोटबुक बना ली, इस तरह के नोट्स तैयार करने हैं, ठीक है। और मॉक टेस्ट तो आपको लगानी है। सेम चीज़ है यहाँ पे भी टॉपिक। अच्छा, रीजनिंग में हमेशा से, चाहे आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हो या एमटीएस की, दोनों में सेम काम करना है। टॉपिक वाइज क्वेश्चन ही इनका सेक्शनल मॉक के बराबर होता है। कुछ नहीं करना, एक दिन में एक चैप्टर नहीं तो दो दिन में एक चैप्टर निपटा सकते हो आराम से, 100 से 150 क्वेश्चन लगा के बहुत बढ़िया से कर लोगे, मात्र दो ढाई घंटे दे देना, आराम से एक चैप्टर निपटा दोगे दो दिन में, ठीक है। ये तो बहुत अच्छा बता दिया मैंने। इसमें क्या है कि इंपॉर्टेंट चैप्टर्स भी मैंने यहाँ पे मार्क कर रखे हैं, जैसे एनालॉजी सबसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पजल से क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, बहुत बड़े लेवल की बैंकिंग लेवल की पजल नहीं आती है, नॉर्मल पजल आएगी, ठीक है। नंबर और अल्फा नंबर सीरीज या अल्फा सीरीज जो होती है वो आपके पूछे जाते हैं, उससे लॉगिज्म से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये मेन टॉपिक है, बाकी इनके अलावा भी क्लॉक ग्लॉक से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बट ये आपके मेन टॉपिक है, ठीक है। और मॉक टेस्ट आपको लगाना ही लगाना है। रीजनिंग में बस दो ही काम करने हैं, चैप्टर वाइज क्वेश्चन और सेक्शनल मॉक, बस ढाई घंटे में इतना कुछ हो जाता है यार। एक मॉक टेस्ट लगाने में ना पंद्रह मिनट लगते हैं, मात्र पंद्रह मिनट लगते हैं बस रीजनिंग का मॉक लगाने में, ठीक है ना। और एक फुल लेंथ मॉक ये कंपलसरी कर लो, एक फुल लेंथ, ठीक है, ये फुल लेंथ मॉक कंपलसरी है, ठीक है, ये कंपलसरी है आपका। 25 और 40 कितने, 25 सॉरी 50 और 40, 90 मार्क्स का, 90 क्वेश्चंस का जो फुल मॉक होता है, ठीक है, वो पूरा आपको लगाना है। ये तो हो गए आपके मैथ्स और रीजनिंग की बात। अब आ जाते हैं जिससे आपकी मेरिट लगेगी, ठीक है, इंग्लिश और जीएस की बात कर लेते हैं। देखो जीएस में आपको कुछ नहीं करना, अगर आप सब्जेक्ट वाइज पढ़ोगे तो बर्बाद हो जाओगे भाई। 25 क्वेश्चन आपको सही करके आने हैं, एग्जाम टाइम पे 30 दिन बचे हैं, तो आप अलग अलग पढ़ने से कोई फायदा है नहीं। कुछ मत करो, एक बुक ले लो, कंबाइंड ऑब्जेक्टिव बुक आती है, चाहे आप अरिहंत की ले लो, पिनेकल की ले लो, लूसेंट ले लो, कोई सी भी ले लो, लेकिन लेना ऑब्जेक्टिव जिसमें नीचे बॉक्स में अलग से एक्सप्लेनेशन दे रखा होता है। आपको कुछ नहीं करना है, डेली का मिक्स क्वेश्चन का टारगेट करना है, 100 क्वेश्चन बस, उन्हीं को रिवाइज करना है।
उन्हीं को रिवाइज करना है और उन्हीं की प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। प्रैक्टिस करके बाद में रिवाइज कर लो, थोड़ा सा एनालिसिस कर लो, ढाई घंटे में ये हो जाएगा आपका, ढाई से तीन घंटे, ठीक है, ढाई से तीन घंटे या मैक्सिमम तीन साढ़े तीन घंटे में आपका ये हो जाएगा, ठीक है, आराम से हो जाएगा इतना, ठीक है, बहुत अच्छे से हो जाएगा। इसके अलावा आपको क्या करना है, देखो इंग्लिश की मैं बता दूं, इसमें सौ क्वेश्चन डेली टारगेट करो और इसमें स्टैटिक और करंट ऐड कर लेना भाई, स्टैटिक करंट दोनों ऐड कर लेना, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा क्या करना है, देखो इंग्लिश का मैं बता दूं, इंग्लिश में मेरी एक्सपर्टीज है, मैं तसल्लीपूर्वक अच्छे से बता देता हूं आपको। एक क्लोज टेस्ट डेली लगाना, एक या दो, ठीक है। आपको क्या करना है, मैं एक मॉक तैयार करके बता रहा हूं, एक पूरा इंग्लिश का मॉक टेस्ट बना दूंगा जो डेली आप करोगे। एक तो इंग्लिश में जो आप सेक्शनल लगा रहे हो वो तो करोगे ही करोगे, जो सेक्शनल मॉक टेस्ट आप लगा रहे हो सारे सब्जेक्ट का वो तो आप लगाओगे ही। इसके अलावा इंग्लिश में आप क्या करोगे अलग अलग से पढ़ने के लिए, तो डेली आपको एक से दो क्लोज टेस्ट करने ही करने हैं, उसकी आदत बनाए रखनी है, क्योंकि एक क्लोज टेस्ट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, छोटा सा चार नंबर का पांच नंबर का, ठीक है। और डेली आप एमसीक्यूज याद करो, एमसीक्यूज प्रैक्टिस करते करते याद करने, ठीक है। इसके अलावा पचास वन वर्ड भी याद कर लेना, वन वर्ड का मतलब सिंगल वर्ड मीनिंग, ये वर्ड मीनिंग्स की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। डेली पचास वर्ड मीनिंग्स याद करने हैं अलग से, चाहे ब्लैक बुक से याद कर लेना, आराम से ब्लैक बुक से पढ़ के चले जाओ, नीतू सिंह से चले जाओ, English Brahmastra से चले जाओ, इनसे पढ़ के चले जाओगे, आपको सारी की सारी वोकेबलरी वहीं से मिल जाएगी, टेंशन मत लेना अलग से एक्स्ट्रा कुछ पढ़ने की, ठीक है। डेली कम से कम दस से पंद्रह एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करनी है, साथ के साथ पचास वर्ड्स पढ़ने, एक दो क्लोज टेस्ट लगाने हैं, मिक्स क्वेश्चंस बता रहा हूं, पंद्रह बीस आपके वन वर्ड के एमसीक्यूज लगाने हैं, ये सब एमसीक्यूज की बात कर रहा हूं, ठीक है, हाँ ठीक है। और अलग से Vocab तो आप पढ़ ही रहे हो, अलग से Vocab तो आप पढ़ ही रहे हो, डेली एनालिसिस चल रहा है, यूट्यूब पे भी चल रहा है, आप बुक से भी पढ़ सकते हो। ईडियम्स आपके पच्चीस, बीस से पच्चीस डेली एमसीक्यूज, एमसीक्यूज की बात करूं, इनकी प्रैक्टिस तब भी हो जाएगी आपकी, ठीक है। और स्पेलिंग टेस्ट, ठीक है, ये सारे के सारे एमसीक्यूज। इसके अलावा कम से कम डेली के डेली के पचास क्वेश्चन Grammar के करने हैं, ठीक है। कम से कम पचास क्वेश्चन आपके किसके होने चाहिए भाई, Grammar के होने चाहिए। अच्छा, Grammar के भी प्रैक्टिस क्वेश्चंस ही करने हैं, ठीक है। Grammar में कौन कौन से टाइप ऑफ क्वेश्चन आते हैं ये आपको पता ही है। एक तो एरर डिटेक्शन, ठीक है, और इंप्रूवमेंट, इंप्रूवमेंट, ठीक है, और इसके अलावा आपके फिलर्स, फिलर्स, ठीक है। ये पचास साठ क्वेश्चन, इसके बीस बीस क्वेश्चन आप तीनों में से लेके पचास साठ क्वेश्चन इनके लगा दिया करना, ठीक है। ये इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, इसमें मैक्सिमम तीस तीन घंटे, अगर तीन से चार घंटे भी देते हो तो इसमें रीडिंग भी इंक्लूड कर सकते हो। तीन से चार घंटे भी अगर आप इंग्लिश को दे दोगे तो इतना सारा काम कर लोगे आराम से, मात्र तीन से चार घंटे, ठीक है। इस तरह से आपके सारे के सारे सब्जेक्ट जो है अच्छे से रिवाइज हो जाएंगे और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएंगे। आराम से ठंडे दिमाग से ही पेपर देने जाना, कोई बहुत बड़ा स्ट्रेस लेने की जरूरत है नहीं है कि मेरे इतने मार्क्स आने चाहिए, इतने प्रॉब्लम हो जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ नहीं होता, टेंशन मत लो, ठीक है। तसल्लीपूर्वक तैयारी करो आराम से, ठीक है। अगर कंटेंट वंटेंट नहीं पता है कहाँ से मिलेगा तो भाई यूट्यूब पे फ्री क्लासेस चल रही है, आके क्लास ले लिया करो डेली, ठीक है। हाँ, और मॉक टेस्ट तो मैंने बता ही दिया है, ये लास्ट में मैं फिर से बता देता हूँ। एक ऑनलाइन टेस्ट कंबाइंड पूरा कंप्लीट, और एक ऑफलाइन अगर देते हो तो ये अच्छा है, रिवीजन हो जाता है इससे। बाकी दो मॉक टेस्ट आप लगा सकते हैं, वरना तो एक तो डेली लगाना ही फुल लेंथ और एक सेक्शनल हर टॉपिक का, एक तरीके से दो मॉक टेस्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं कि मेरी बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अगर आपका ध्यान मेरी तरफ होगा तो पूरी बात समझ में आई होगी, ध्यान नहीं होगा तो आधी अधूरी आई होगी, ठीक है। बस अगर आपको कंटेंट वगैरह चाहिए तो Open Study एप्लीकेशन पे क्रैश कोर्स चल रहा है, फाउंडेशन कोर्स भी है। बाकी टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। वीडियो अच्छा लगा हो तो भैया कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you so much, bye bye, take care.